आज हम बनाएंगे ये सुपर क्यूट और एकदम soft spongy pink velvet cupcakes और साथ में इनकी आज जो आइसिंग है उसे हम एक अलग तरीके से double cream के साथ करेंगे। और ये जो cupcakes हैं इसे हम बिना एग्स बिना ओवन घर की नॉर्मल कढ़ाई में बनाएंगे। बहुत ही आसान और इंटरेस्टिंग सी रेसिपी है, तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप दूध। और ये जो दूध मैंने यूज़ किया है ना ये नॉर्मल रूम टेम्परेचर के ऊपर है। और साथ में इसमें डाल देंगे एक छोटा चम्मच Vinegar यानी कि सिरका। आप इसकी जगह इसमें नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो बस इसे थोड़ा मिक्स करके अब हम इसे 10 मिनट के लिए एक साइड पर रख देंगे। और एक तरफ सबसे पहले कढ़ाई को गर्म होने के लिए रखेंगे। तो इसके लिए ना कोई भी मोटे तले की कढ़ाई ले लीजिए और इसमें हम सबसे पहले डालेंगे नमक। ये नॉर्मल खाने वाला नमक है। और फिर हम इसमें एक स्टैंड रख देंगे और इस पैन को ऊपर से ढक के मीडियम फ्लेम के ऊपर 10 मिनट तक अच्छे से गर्म होने देंगे। और एक तरफ हम अपने मोल्ड को भी तैयार कर लेंगे। तो इन cupcakes को बनाने के लिए मैंने ये सिलिकॉन मोल्ड यूज़ किया है। आप इसकी जगह एल्यूमिनियम मोल्ड ले सकते हैं या फिर अपने घर की कोई भी सिंपल सी स्टील की कटोरी ले लीजिए और इसे बस Oil से अच्छे से ग्रीस करिए और डायरेक्ट भी आप अपने cupcakes को इसमें बना सकते हैं। तो इन मोल्ड में हम सबसे पहले लगा लेंगे ये पेपर कप्स। तो बस हमारा ये मोल्ड भी तैयार है। अब हम अपने इन cupcakes का बैटर बनाएंगे। तो इसके लिए एक बोल में मैं यहाँ ले रही हूँ एक चौथाई कप Oil. कोई भी न्यूट्रल फ्लेवर का रिफाइंड Oil आप यूज़ कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे एक तिहाई कप दही। घर की नॉर्मल ताज़ी दही ली है मैंने यहाँ। और आधा कप प्लस दो बड़े चम्मच पिसी हुई चीनी। तो इन तीनों चीज़ों को हम पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे तकरीबन 30 से 40 सेकंड तक। और इसे मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच वनीला एसेंस। इसे भी मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद अब हम अपने इस बोल के ऊपर रखेंगे एक छन्नी और इसमें मैं डाल रही हूँ एक कप Maida, एक छोटा चम्मच Baking Powder, एक चौथाई छोटा चम्मच Baking Soda. तो इन सारे ड्राई Ingredients को एक बार छान लेंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। और इसके बाद इन ड्राई Ingredients को मिक्स करने के लिए ना मैं यूज़ कर रही हूँ स्पैचुला। और इस तरह से इसे बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से कट और फोल्ड करते हुए हम मिक्स कर लेंगे। और ध्यान रखिएगा कि इस स्टेज के ऊपर हमें इसे ओवर मिक्स या विगरसली मिक्स नहीं करना है, नहीं तो हमारे ये जो cupcakes हैं ना ये डेंस बनेंगे। और इसके बाद अब हम इसमें ऐड करेंगे ये Pink Gel food colour. तो मैंने यहाँ पर ये चार ड्रॉप्स इस जेल फूड कलर के ऐड किए हैं। आप इसमें चाहें तो लिक्विड फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इसे भी बिल्कुल हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। और इसके बाद अब हम इसमें डाल देंगे ये दूध। तो आप देख रहे हैं कि पड़े पड़े ये दूध जो है ये कर्डल कर गया है। तो इस बटर Milk को भी इसके साथ अच्छे से हल्के हाथों से ही मिक्स कर लेंगे। तो बस इसी के साथ अब हमारा ये बैटर बिल्कुल तैयार है और आप देख रहे हैं इसकी कंसिस्टेंसी। तो बिल्कुल ऐसा रिबन जैसा फ्लोई बैटर बनाना हमें। तो इस बैटर को अब हम डाल देंगे अपने इन मोल्ड्स में।
और ध्यान रखिए कि इन cupcakes को ना हमें पूरा ऊपर तक फिल नहीं करना है, बस सिर्फ टू थर्ड तक ही फिल करेंगे हम। तो इस तरह से इसे फिल करने के बाद मोल्ड को थोड़ा टैप करेंगे। तो बस मोल्ड तैयार है। और इधर ये जो कढ़ाई गर्म होने के लिए रखी थी हमने पहले, अब ये भी काफ़ी अच्छे से गर्म हो गई है। तो केयरफुली अपने इस मोल्ड को इसमें रख देंगे और इसे ऊपर से ढक के लो मीडियम फ्लेम के ऊपर पकाएंगे तकरीबन 15 से 20 मिनट तक। और ये जो टाइमिंग्स हैं ये थोड़ी सी आगे पीछे हो सकती हैं, तो एक बार इसे आप 13-14 मिनट पे ज़रूर चेक करिएगा। और अवन के लिए आपको इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पर बेक करना है तकरीबन 15 से 20 मिनट तक, या तब तक जब तक कि टूथपिक बिल्कुल क्लियर ना आ जाए। तो इसे रखे हुए मुझे पूरे 16 मिनट हो गए हैं और आप देख रहे हैं कि ये काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। एक बार सेंटर में टूथपिक को इंसर्ट करके चेक करेंगे तो ये टूथपिक बिल्कुल क्लियर है, इसका मतलब है कि cupcakes बिल्कुल तैयार हैं। तब हम इन्हें निकाल के एक रैक के ऊपर रख देंगे ताकि ये अच्छे से ठंडे हो जाएं और किसी कपड़े से ढक कर रखेंगे ताकि इसके ऊपर की जो सरफेस है ये ड्राई ना हो। और तब तक हम इसके लिए cream क्यों तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर ये 1 कप cream ली है और मैं आज ये non dairy whipping cream use कर रही हूँ। आप इसकी जगह कोई भी और cream ले सकते हैं। बस सिर्फ एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि उसमें जो फ़ैट कंटेंट है ना वो कम से कम 30% होना चाहिए। तो इस cream को विप करेंगे, चाहे तो हैंड विस्क यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इलेक्ट्रिक विस्क यूज़ करिए। और इसे हमें विप करना है तब तक जब तक इसमें अच्छे से स्टिफ पीक्स ना बननी शुरू हो जाएं। तो थोड़ी देर तक इसे विप करने के बाद cream में अच्छे से स्टिफ पीक्स बनने लग गई हैं। और स्टेज के ऊपर अगर मैं बोल को उल्टा भी करूँगी ना तो ये cream गिरेगी नहीं, इतने अच्छे से हम अपनी cream को विप करेंगे। तो बस हमारी ये cream तैयार है। अब हम अपनी इस cream को ना दो इक्वल पोर्शंस में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि आज हम जो cream है उसे दो कलर्स में बना रहे हैं, तो इसलिए दोनों इक्वल पोर्शंस में डिवाइड किया मैंने इसे। और इसमें अब हम अलग-अलग Colours ऐड कर देंगे। तो पहली वाली cream में मैं डाल रही हूँ Pink Gel food colour और दूसरी वाली में डालूंगी लाइलैक फूड कलर। आप कोई भी अपना मनपसंद कलर कॉम्बिनेशन यूज़ कर सकते हैं। और कलर की क्वांटिटी थोड़ी कम रहे इसलिए मैं इसे एक टूथपिक के साथ लगा रही हूँ इस cream में। तो बस इस तरह से थोड़ा पिंक कलर डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी ये पिंक cream तो हो गई तैयार। इसी तरह से दूसरी cream में मैं डाल रही हूँ लाइलैक कलर और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारी ये दोनों cream सब बिल्कुल तैयार है। अब हम इसे दो अलग-अलग पाइपिंग बैग्स में फिल कर लेंगे। तो मैंने इन दोनों को अलग-अलग पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है। और इसके बाद अब एक और पाइपिंग बैग लिया मैंने यहाँ, जिसके आगे ना मैंने एक ये टू डी नोज़ल लगा ली है। वैसे आइडली ये वाला जो पाइपिंग बैग है, यानी कि आउटर वाला जो बैग है, ये इनसे बड़ा होना चाहिए, बट मेरे पास आज वो बड़ा वाला बैग नहीं था तो मैंने सेम बैग्स ही यूज़ किए हैं। तो अब हम क्या करेंगे कि ये जो दोनों cream वाले बैग है ना, इसे हम बाहर वाले बैग में इस तरह से साइड बाय साइड डाल लेंगे। थोड़ा सा इस तरह से एडजस्ट कर लीजिए इसे। तो बस इसी के साथ अब हमारा ये पाइपिंग बैग बिल्कुल तैयार है। तो इसे रखेंगे एक साइड पर और अब हम चलेंगे अपने cupcakes की तरफ। तो ये अब बिल्कुल अच्छे से ठंडे हो गए हैं। इसे अब हम इस मोल्ड से निकाल के रख लेंगे एक प्लेट में। और आप देख रहे हैं कि कितना क्यूट कलर है इनका, बहुत ही ज़्यादा यमी लग रहे हैं ये देखने में।
और अंदर का जो टेक्सचर है उसमें ये एकदम सॉफ्ट, स्पॉन्जी और मॉइस्ट जालीदार बने हैं। बहुत ही ज़्यादा यमी बनते हैं ये। तो चलिए cupcakes तो तैयार हैं। आप चाहें तो इन cupcakes को इसी तरह से सर्व कर सकते हैं या फिर इनकी आइसिंग कर सकते हैं। तो अब हम इनकी आइसिंग करेंगे और double cream के साथ जब हम आइसिंग करते हैं ना, तो आइसिंग से पहले आप थोड़ी सी cream को इस तरह से किसी बोर्ड या प्लेट के ऊपर निकाल कर चेक कर लीजिए कि दोनों क्रीम्स जो हैं ये इक्वल अमाउंट में बाहर आ रही हैं या नहीं। और अगर जब तक इस तरह से ये इक्वल अमाउंट में बाहर ना आए तब तक जो cream है ना वो आप इसी तरह से बाहर निकालते जाइए। तो बस अब हम इन छोटे छोटे क्यूट से cupcakes की करेंगे आइसिंग। तो आप देखें कि कितनी यमी लग रही है ये देखने में। इस तरह से double cream के साथ ये आइसिंग करने में भी आसान है और देखने में इन cupcakes को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव बना रही है ये। तो बस इसी तरह से सारे cupcakes की आइसिंग कर लेंगे। और एंड में फाइनल गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़े से सिल्वर पर्ल्स और थोड़े से कलरफुल स्प्रिंकल्स। तो बस इसी के साथ तैयार हैं हमारे ये बहुत ही यमी और एकदम क्यूट से पिंक वेलवेट cupcakes. आप देख रहे हैं कि देखने में ही कितने अच्छे लग रहे हैं ये और बनाने में भी बिल्कुल आसान थे। इसमें ये जो cupcakes हैं ये एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी हैं और साथ में ये double cream बहुत ही ज़्यादा यमी लग रही है ये। तो फटाफट से ट्राई करिए आप भी इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर्स शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।